अस्सलाम वालेकुम। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं कि albilad bank का अगर आपका अकाउंट है और आप इंटरनेट बैंकिंग यूज़ करते हैं तो उसका password अगर आप भूल चुके हैं या username भूल चुके हैं तो उसको किस तरीके से रिकवर करेंगे या रीसेट करेंगे, तो आज की इस video में हम आपको यही बताने वाले हैं। video बहुत ख़ास होने वाली है। इसके पहले कि video शुरू करूं, मैं आपको बता दूं कि video पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा हौसला बढ़ाएँ। सब्सक्राइब कर दो मेरे भाई, इससे हमें सपोर्ट मिलती है। और video को शुरू करते हैं। तो चलिए अपने मोबाइल के स्क्रीन पे चल के आपको लाइव करके दिखाते हैं किस तरीके से आप अपना username और password रीसेट कर सकते हैं। तो हमने अपना albilad bank का एप्लीकेशन ओपन कर लिया है और यहाँ पे हम अपना password भूल चुके हैं। तो यहाँ पे देखिए रिट्रीव लॉगिन इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे अपना इकामा नंबर इंटर करेंगे और यहाँ पे अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर इंटर करेंगे। मोबाइल नंबर के आगे नाइन डबल सिक्स लगाना ज़रूरी है। तो चलिए हम फटाफट इंटर कर लेते हैं। इकामा नंबर और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट का बटन दबाएंगे। अब हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे वन टाइम password आएगा, उसको यहाँ पे इंटर करना है हमें। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट का बटन दबाएंगे। अब यहाँ पे देखिए विथ एटीएम कार्ड, हमें अपने एटीएम कार्ड को अपने पास रख लेना है और अपने एटीएम कार्ड के ज़रिए फिर से हम अपने password को रिकवर करेंगे। यहाँ पे ये क्लिक कर लेना है विथ एटीएम कार्ड को और उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट का बटन दबाएंगे। अब यहाँ पे आप अपना एटीएम कार्ड का नंबर इंटर करेंगे और एटीएम कार्ड का फोर डिजिट का पिन इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आईबैन या अकाउंट नंबर दोनों में से कोई भी एक इंटर करेंगे। तो चलिए हम अपना इंटर कर लेते हैं। तो हमने अपना एटीएम कार्ड नंबर और एटीएम का पिन और अपना अकाउंट नंबर इंटर कर लिया। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट का बटन दबाएंगे। अब यहाँ पे आपको आपका username दिख जाएगा। उसके बाद आप नया password जो बनाना चाहते हैं उसको इंटर करेंगे, उसको कंफर्म करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट का बटन दबाएंगे। और इसमें ख़ास बात यह है कि अगर आपको आप username अपना भूल चुके हैं तो यहाँ से देख सकते हैं, इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं क्योंकि ये दोबारा फिर नहीं दिखेगा आपको। तो यहाँ से इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है आपको। तो हमने अपना password इंटर कर लिया है और password बनाने के टाइम हमें ख़ास बात का ध्यान रखना है, password की लेंथ जो है आठ से चौदह डिजिट की होनी चाहिए और password में हमें स्पेशल कैरेक्टर नहीं यूज करना है, सिर्फ कैपिटल और स्मॉल में और नंबर का हमें यूज करना है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट का बटन दबाएंगे। अब हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे वन टाइम ओटीपी आएगा, यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पे देखिए हमारा password रीसेट हो चुका है, यहाँ पे रीसेट password करेंगे। अब हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे कॉल आएगा albilad bank की तरफ से, जिसमें हमें ये डायरेक्ट बोला जाएगा कि आप अपना एक्टिवेशन कोड नंबर इंटर करें। तो जब ये बोला जाएगा तभी ये हमें फोर डिजिट का एक्टिवेशन कोड नंबर इंटर करना है। तो ये कोड नंबर इंटर करने के बाद हमें सुनाई दिया जाएगा कि हमारा password रीसेट हो चुका है सक्सेसफुली। तो हमारा कॉल आ चुका है, हमने कंफर्म कर दिया है, यहाँ से क्लोज़ कर देंगे।
ये देखिए login information has been change successfully, यहाँ पे डन कर देंगे, ये हमारा password रीसेट हो चुका है। तो दोस्तों बिल्कुल इसी तरीके से आप अपने username और password को रीसेट कर सकते हैं। और अगर अभी भी आपको कोई डाउट है, कुछ नहीं समझ में आया, किसी तरह का सवाल है, आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। video देखने के लिए बहुत शुक्रिया।